हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। Sona Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं इंस्टेंट पापड़ की रेसिपी, जो बहुत ही कम सामान से और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है और जिसे आप काफ़ी महीनों तक स्टोर करके भी रख रख सकते हैं। और जब मन किया आपको कुछ नमकीन खाने का तो आप फटाफट से इसे फ्राई करिए और चाय के साथ इसका मज़ा लीजिए। तो देखना चाहेंगे इसकी रेसिपी, तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए हमने सबसे पहले भगोने में पानी ले लिया है और उसमें एक चम्मच हमने तेल डाल दिया है। और इतना प्रोसेस हम, हमें गैस नहीं ऑन करना है, अभी ये कर लेना है पहले। उसके बाद हम इस पे ये कॉटन का कोई रुमाल हो, कोई और कॉटन का कपड़ा हो, आप इसे पूरे अच्छी तरीके से बांध दें। चारों तरफ से हम इसे धागे से, रस्सी से, जैसे भी आप इसे ऐसे देखिए बांध दें। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना, उसे भी हम इसमें फंसा देंगे, जिससे गैस से वो कपड़े में लगे नहीं। बस अब हम इसकी तैयारी कर लेते हैं। दो कप हमने इसमें चावल का आटा लिया है। ये देखिए, हमने दो कप चावल का आटा ले लिया है। इसमें हमने एक छोटा चम्मच जीरा, खड़ा जीरा, एक छोटी चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर और एक छोटा चम्मच हमने जीरा का पाउडर भी इस्तेमाल किया है और नमक हमने एक छोटा चम्मच लिया है। बस इन सबको हमें सूखा ही पहले मिक्स कर लेना है और उसके बाद हमें इसमें पानी डाल के तब हम इसे अच्छे से इसका एक पतला बैटर तैयार करेंगे। ये देखिए, इसका बैटर हम ऐसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए तब हम इसका बैटर ऐसे पतला तैयार कर लेंगे, जिससे हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे बने, सॉफ्ट बने। और थोड़ी देर ये मिलाने के बाद हम इसे 10 से 15 मिनट रेस्ट होने के लिए रखेंगे। और फिर अगर हम देखेंगे, जैसे चावल का आटा पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, अगर हमें लगा कि पानी हमें ज़्यादा लग रहा है या कम लग रहा है, कम लगे तो इसमें पानी और डाल दें। अगर आपको लगे कि आपका बैटर पतला हो गया है तो आप इसमें चावल का आटा थोड़ा सा और मिला दें। अब इसकी प्रिपरेशन पे चलते हैं। बस हमने गैस ऑन कर दी है, पानी बॉयल होने लगे तो फ्लेम को आप कम कर दीजिए, जिससे ये कपड़ा उठे नहीं। अब बस इस पे ही हम अपने बैटर को ऐसे फैला देंगे पतला करके। बैटर देखिए हमारा पतला है, रखने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा लगा था तो मैंने इसमें थोड़ा और पानी मिलाया।
तो बैटर की कंसिस्टेंसी हमें इतनी रखनी है और बस फिर हम फ्लेम तेज कर देंगे। और ये देखिए मैंने एक पापड़ बनाया था, फिर हम आप लोगों को एक एक ही भगोने पे हम एक साथ तीन तीन पापड़ आपको बना के दिखाएँगे। ये तीनों हमने ऐसे फैला दिए। आप एक साथ कई पापड़ बना सकते हैं, बहुत अच्छी है रेसिपी। ये करने के बाद आप फ्लेम फुल कर दें और बस कुछ ही सेकंड में आपके पापड़ एकदम बन के रेडी हो जाएँगे। इतना हो जाए, बस आप पापड़ को ट्रे पे निकाल लीजिए। ये देखिए कितनी जल्दी हो जाते हैं। जब आप पापड़ डालें, ये देखिए हमने सारे पापड़ यहाँ पे रख लिए हैं। देखिए कितने जल्दी बन गए हैं, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, ना कुछ बेलना ना कुछ करना, बिल्कुल बहुत आसान है। और इसे हमने रूम में ही थोड़ी देर पंखे के नीचे, कम से कम एक से दो घंटे हम इसे पंखे के नीचे सूखने देंगे। बाहर अगर ये जाएँगे ना तो धूल उल उड़ती है तो ये इसमें गंदगी आ सकती है, तो इसे थोड़ा घर में ही सूखने दें पंखे के नीचे, उसके बाद आप इसे धूप में डालें। तो ये देखिए हमने सारे पापड़ को पंखे में ऐसे सूखने के लिए रख दिया है और इसे फिर एक दो घंटे बाद हमने धूप में ऐसे सुखाने के लिए छोड़ दिया है। और धूप में हम इसे दो से तीन दिन तक अच्छी धूप में सुखा देंगे, बस इतना काफ़ी हो जाएगा। आप देख लें, चेक करके कि आपके पापड़ हो गए हैं। बस। और ये देखिए हमारे पापड़ तैयार, इतने जल्दी और इतने इजी कि आप सोच भी नहीं सकते कि पापड़ कैसे इतना जल्दी बन जाएँगे। बस इन्हें दो से तीन दिन अच्छे से धूप में सुखा दीजिए, फिर इसे आप आराम से स्टोर करके छः महीने साल भर के लिए आप इसे रख सकते हैं। और ये देखिए हम इस पापड़ को फ्राई कर रहे हैं। बस आप इसे, इसमें फ्राई करने में आप ये ध्यान दें कि इसे ज़्यादा देर तेल में ना छोड़ें, नहीं तो ये बहुत जल्दी लाल हो जाएगा। तो फटाफट से ये देखिए हमने पापड़ सारे अपने फ्राई कर लिए। ये देखिए कितने अच्छे बने हैं। तो मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो आपको तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से।